किसी ने क्या खूब कहा है रात रात बर जाकर पढ़ना सुरू कर दो क्योंकि किस्मत के तारे भी तबी चमकेंगे जब नींद अधूरी होगी आज के टाइम पर किताबे महस दिखावे के लिए बच गई हैं उन्हें पढ़ना कोई नहीं चाता सब चाते हैं कि कोई ऐसी दवा या कोई ऐसी जड़ी बूटी मिल जाए कि इन किताबों को एक ही बार में घोल कर पीजाए मगर अफसोस ऐसा हो नहीं सकता पढ़ाई ना करने के पीछे लाग कारण हो सकते हैं दिन बढ़ टीवी देखना, गेम्स और इंस्टाग्राम पर एटके रहना, सोते रहना या किसी की याद में रोते रहना ऐसे हजारों कारण हैं पढ़ाई ना करने के पीछे लेकिन एक ऐसा कारण भी है जो इन सभी कारणों को रिप्रेजेंट करता है इन सभी कारणों का बाप है और वो कारण है पढ़ाई में मन ना लगना ये सबसे बढ़ा रोना है जो देश का लगबख हर स्टुडेंट रोता है कि वो पढ़ना तो चाहता है लेकिन उसका पढ़ने में मन नहीं लगता, पढ़ने का मन नहीं करता एक बात हमेशा याद रखना दोस्त, तेरे जीवन में अगर किताबों का गोल होगा, तभी तेरी जिन्दगी का कोई मोल होगा इन सभी बातों को समझता हर कोई है, लेकिन बाउजूद इसके इस मसले का हल नहीं जानता तो आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को 5 ऐसे रामवान टेकनिक्स से इंट्रोड्यूज करामगा, जिन्हें अगर आपने समझ लिया, तो आपकी इस्टूडेंट लाइफ ना सिर्फ भैतर होगी, बलकि आपके लिए पढ़ाई बहुत ज़्यादा इंट्रेस्टिंग और मज़ेदार भी हो जाएगी, पॉइंट नमबर बन, इस्टे मोटिवेटेड इंटरनाली, हमेशा अंदर से मोटिवेट रहो, जब तक सरीर में मोटिवेशन ना हो, तब तक सरीर बेजान लगता है, ऐसे में पढ़ाई जैसे फैक्टर को आप नजर अंदाज नहीं कर सक उससे पहले कोई मोटिवेशनल कहानी पढ़े, और सबसे अच्छी सला मेरी आपको यही रहेगी, कि आप अपने सलेबस को पढ़ने से पहले, एड लिष्ट कुछ मिनट डैस्क पर रखी हुई किसी इंस्प्रेशनल बुक्य कुछ पन्नों को जरूर पढ़े, या फिर एक म पढ़ने बैठे, इससे आपके अंदर इतना तो मोटिवेशन जागी उठेगा, जिससे आप अगले एक घंटे तक अपना ध्यान पढ़ाई में लगा सकोगे, और अगले एक घंटे बाद, सेम पैटरन आपको फिर से फोलो करना है, दोस्तों मोटिवेशन हमेशा के लिए क ठीक इसी तरह आप पढ़ने में कित्री भी अच्छी हो या बुरे हो, आप ज्यादा से ज्यादा पढ़ते हो या बिल्कुल भी नहीं पढ़ते, लेकिन अगर आपको नहीं पता है कि पढ़ने के पीछे आपका असली मकसद क्या है, तो पढ़ाई की भूख कभी नहीं पाए, आपको पढ़ाई से क्या चाहिए, जवाब तो लाखो में है, एक भैतर जिंदगी, भैतर लाइफ इस्टाइल, सोसेली, फाइनेंसियली और मेंटली मजबूत होना, और भी भहुत कुछ, और सबसे खास, अपने माबाप की उम्मिदों पर खरा उतरना, तो वस इनी बातों का ध्यान रखना है, और रुकना कभी नहीं है, इन चीजों को लिखना है, और पढ़ने से 5 मिनट पहले, इन सभी को दिल से पढ़ना है, पॉइंट नमर 3, मेक यो और मूड साइन, एंड स्लेवस फाइन, अपना मूड, क्यानी अपनी मनो दसा ठीक रखो, पढ़ने खेलते चमचमाते से चहरे के साथ पढ़ाई की सुरुवात करनी है, किसी भी प्रेसर, तनाव या गुसे में आकर नहीं पढ़ना है, और इसके साथ-साथ, अपने स्लेवस का भी एक बढ़ियासा टाइम टेबल बना लेना है, स्लेवस से हमेसे आप्टू डेटेड रहना है डरना कम है, पढ़ना जादा है, स्लेवस को तुम एक टास्की तरह पे लेकरो, जश्ट लाइक हम किसी भी गेम में लेवल पर लेवल क्रोज करते हैं, इससे तुमारी अंदर एक चैलेंजिंग एबिलेटी पन पेगी, और हर बढ़ते दिन के साथ, पढ़ने का मज़ा भी पढ़ता चला जाएगा, पॉइंट नमबर 4, कीप ओल इस्ट्रेक्टिंग डिवाइसे सभी, पढ़ते वक्त उन सभी डिवाइसे को अपने से दूर रखना है, जो आपका ध्यान बढ़का सकती है, अगर पढ़ाई में मन लगाना है, तो उन सभी चीजों को खुझ से दू पढ़ाई में मन लगना खुझ बखुझ सुरू हो जाएगा, पॉइंट नमबर 5, तोपर्स के गुरूप में सामिल हो जाओ, कही न कहीं जब हम गलत संगत के सिकार हो जाते हैं, तो वाकई हमारा पूरा ध्यान सही चीजों से हट जाता है, तो इस पॉइंट पर आप हमेशा डिस्ट्रेक्टेड रहते हूँ, आपका पढ़ाई में बिलकुल भी मन नहीं दोस्तों अगर पढ़ाई में मन लगाना चाहते हूँ, तो मेरी इन पांच रामबान टेकनिक्स को अपना लेना, पढ़ाई करना बाए हाथ का खेल बन जाएगा, अगर वीडियो अच्छा लगा, तो इस मोटिवेशनल विंग्स को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंक है नेक्स्ट विडियो में, जाए हिंद वंदे मातरम